इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसका टॉपिक था कि घर में स्टाइलिश कैसे दिखे हैं, घर में कौन सी स्टाइलिश ट्रस पहनी जा सकती हैं, इस वीडियो को आप लोगों ने काफी पसंद किया, लेकिन उसके कमेंट सेक्शन में उच लेडीज ने कमेंट किय कि हमको तो साड़ी पहनना होती है, तो हम फिर क्या करें, तो मैंने सुचा कि इसी टॉपिक पर वीडियो बनाती हूँ, साड़ी पहनना कोई बुरी बात नहीं है, बलकि साड़ी में तो स्टाइलिंग के इतने मल्टिपल ऑप्शन्स होते हैं, जितने किसी दूसरी ट्रस मे नहीं होते हैं, एक बात आप और नोटिस करना कि जोलरी साड़ी में जितनी खिल के आती है, जितनी सूट करती है, जितनी अच्छी लगती है, उतनी आप देखना सूट के साथ आप उतनी जोलरी नहीं पहन सकते हैं, जितनी कि साड़ी के साथ करती है, तो हम घर में किस तरह कि साड़ियां पहने यह देखते हैं तो शुरू करते हैं आज के वीडियो में थे पांच साड़ियों को इंकलूट किया है यह साड़ियां उसी वक्त की हैं जब मैं भी घर में के वल सारीज पहना करती थी हम सभी देवरानी जिठानी सब लोग मिलके रहते थे अबी लोग साडिया ही पहनते थे, एक दूसरे के कपड़ों को देखते थे, उनमें इंट्रेस्ट लेते थे, फिर सब दीरे-दीरे आलग हो गए, आजादी से रहने लगे, लेकिन अभी भी एक दूसरे के कपड़ों में बड़ा इंट्रेस्ट लेते हैं, और अब आप लोग यूसली जो आप पहनते हैं ब्लाउजेस उनसे थोड़ा सा अलग ब्लाउजेस ट्राइल करिए इससे भी आपका लुप काफी चेंज हो जाएगा और स्टाइलिश लगेगा ये ब्लाउजेस थोड़े से अलग हटके तो हैं ही साथ में इस अमफर्टेबल भी बहुत हैं मैंने इस ब्लाउज का प्रिंट ऐसा सिलेक्ट किया है कि इसके साथ प्लेन ब्लैक सारी, ओफ वाइट, मरून सारी भी अच्छी लगेगी इस ब्लाउज की स्लीव्स मैंने थ्री पोर्थ रखवाई हैं ऐसी सॉलिट वाइबरेंट कि सारी में गोल्ड जॉलरी भी काफी उभर कर आती है इसके साथ आप अच्छे से अक्सेसराइज कर लीजे, मैंने कानों में उप्स पहने हैं, पौरा चेंज, मैचिंग कड़ा और बिंदी से इसको अक्सेसराइज किया है थोड़े से एफर्ट से ही हमारा लुक काफी एलिवेट हो जाता है, ऐसा लगता है कि हम काफी एफर्ट करके तयार हुए है येलो एंड रेट साउथ कॉटन सारी विद बोटनेक ब्लाउज रेट साउथ काफी शारी मेरी फेवरेट है, ये बहुत ग्रेस्फुल होने के साथ साथ बहुत कमफर्टबल होती है मैं अपने ससराल जाती हूँ, तो कई सारी रेट काफी अजले जाती हूँ अपसे पहले तो मैं साडी का फैबरिक देख्ती हूँ कि ईजी ली ड्रेप हो सके ऐसा फैबरिक हो मेंटेनेंस भी इजी हो, फैबरिक ब्रीदेबल हो प्लस थोड़ा अलग अटके साडी हो मतलब कॉमनली जो साडी पहनी जाती है उनसे थोड़ी सी अलग हटके हो साडी ना हो जादा ओवर तर टॉप या फिर आउट ऑफ बॉक्स साडी लेने का नहीं बोल रही हो मैं हमारी रेंज में जो थोड़ी सी अलग हटके प्रिंट्स हो पैटर्न हो वो ले तो थोड़ा चेंज महसूस करते हैं और वो साडी अच्छी भी लगती है मेरी यह भी सोभच है कि भाले ही दो की जगह मैं एक साडी लेकिन अच्छी लेकिन मजा आना चाहिए पहनने में Black Sari with Crop Top यह डिजाइनर सारी मैंने Crop Top के साथ पहनी है यह Black Crop Top मेरे बहुत काम में आता है मैंने इसको किवल 200-300 रुपे में फिलिप कार्ट से मंगाया था और इसको काफी यूज कर लिया है यह सबी साडियों के साथ काफी अच्छा लगता है उर भी कई ड्रस के साथ हते चल जाता है कुछ मैं tail कर लेती हूं इसके साथ जैसे श्रक के साथ तो पहनना है तो इसको पहन सकती हूं अंधर Bienuin के लिए अज़णी सारी है जब मैं घर में के वल साडिय पहना करती थी तब कि यह साड़ी है यह थोड़ी सी modern type की साड़ी है, इसके साथ diamond की dainty jewelry बहुत अच्छी लगती है पोर्ट सारी इस red, georgian, bandhani सारी इस तरह की bandhani की सारी भी आप घर में पहन सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है यह इस तरह की traditional print है, जो सबके उपर ही अच्छा लगता है मुझे तो vibrant colors बहुत पसंद है, red मेरा favorite है इसलिए मैंने red में ले रखा है, और में कई colors में मेरे पस बांधनी और लहरिया की सारी है यह तो हमेशा ही अच्छी लगती है अगर आपने अभी तक इस तरह की सारी अपने collection में नहीं किये तो जरूर करिए और धर में इनको पहनिए तो आपका look एकदम different दिखेगा इसमें भी मैंने थोड़ा सा अलग घटके सारी को try किया है, एक monochrome सारी ना लेते हुए इस तरह की print की और pattern की सारी ली है, जो की usually मैंने किसी के पास देखी नहीं है, थोड़ी uncommon है एसी vibrant color की और बांधनी या फिर लेहरिया की सारी पहनने से एकदम हमारा look तो एलिमेट हो ही जाता है, इसके सांथ साथ दिल भी खुष हो जाता है, पहनने वाले का भी और देखने वाले का भी ये जोजट फैब्रिक में है, इसलिए इसमें इसमें स्लिम दिखते हैं 5th is black south cotton सारी, ये सारी जो है, इसको मैंने बहुत पहन लिया है, पतानी कितनी बार धुल चुकी है, इसको मैंने बैंगलोर से खरीदा था और केवल 300-400 रुपए की सारी है, मतलब हो गया काफी टाइम तब मैंने खरीदा था, अभी तो ये हो गई होगी से जादे तर डबल ह प्राइस में मिलती है, तो बहुत ही रीजनेबल है, ऑनलाइन शाद आपको नहीं मिलेगी, कभी आप बैंगलोर जाएं, घूमने या फिर किसी काम से, तो आप वहां के लोकल मार्केट में जरूर जाएगा, इस तरह की बहुत सारी साडियां आपको वहां पर मिल जाएंगी ये भी काफी low maintenance है, मुझे इसको iron भी नहीं करना पड़ता है, और ये काफी sober और graceful लगती है, इसका fabric ठिक है, लेकिन इसमें गर्मी बिल्कुल भी नहीं लगती है, इस तरह की पैटानी भी colors available थे, मैंने सारे ही खरीद लिये थे, इस वीडियो में मैंने किवल 5 सारी इंक्ल और लाइक्स का, I hope ये वीडियो आपके लिए useful रहा होगा, आपको अच्छा लगा होगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, बाइ-बाइ! पैसी काना लाइचISTा 6 उड़ में 5, 0.7 अट है, भी बाइचियो है, भी भी उुए है, भी बाइचियो में वीडियो आपक com कर bene, आपको वीडियो मैं, ये पींपियो इंक्या जाना ग然后 दोग वीडियो पणक्ता टॉ भींभियो जाउक्याना चाह रहा है, अवीडियो वाल दोड़ चाल झाल झाल